देखो जो हमारा ये टॉपिक है डॉक्ट्रीन या doctrine of ultra vires, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इसको अच्छे से समझना है। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, doctrine of ultra vires. तो इसको समझते हैं कि ये है क्या एक्चुअली में। तो यहाँ पे देखो जो भी चीजें मैं लिखूंगा उसको ध्यान से देखना। सबसे पहले हमारा जो हेडिंग है, टॉपिक का नाम है, मैं वही लिखता हूँ, doctrine of ultra vires. अभी देखो यहाँ पे लिखा हुआ है doctrine of ultra vires, लेकिन कभी-कभी तुम लोगों ने सुना होगा लोग इसको पढ़ते हैं अल्ट्रा वायरस, कभी-कभी अल्ट्रा वायरस भी पढ़ते हुए सुना होगा। एक्चुअली उसका रीजन ये है, जो ये अल्ट्रा वायरस लिखा हुआ है बेसिकली ये लैटिन वर्ड से आया हुआ। कहाँ से आया हुआ है? लैटिन वर्ड से आया हुआ है। और इसका जो मतलब होता है यहाँ पे वो होता है पावर से, ठीक है। वायर्स का मतलब यहाँ पे क्या होता है? पावर होता है। और इसको कभी-कभी लोग वायरस टाइप का भी पढ़ते हैं, हालांकि जो प्रोनाउंसिएशन लैटिन वर्ड में है तो वायरस हो जाएगा, लेकिन हम इसको क्या पढ़ते हैं? वायरस पढ़ते हैं। और इसका मतलब क्या होता है? पावर होता है। और अल्ट्रा का मतलब क्या होता है? बियॉन्ड होता है। अल्ट्रा का मतलब क्या होता है? बियॉन्ड। और डॉक्ट्रिन का मतलब क्या होता है? डॉक्ट्रिन का मतलब होता है थियोरी और कंसेप्ट। यानी कि अगर इसको मैं काउंट करता हूं, पूरा ऐड करता हूं तो क्या हो जाएगा? Basically doctrine of ultra vires का मतलब क्या है? कोई ऐसा थियरी, ऐसा कंसेप्ट जो पावर के बाहर का हो। बियॉन्ड पावर का मतलब क्या होगा? पावर के बाहर का है। यानी तुम्हारी सिंपल लैंग्वेज में बोलूं, जैसे डायलॉग माने, तुम्हारी औकात के बाहर का हो, ठीक है। जो तुम्हारी लिमिटेशन डिसाइड हुआ था, अगर उसके बाहर का कोई काम करते हो तो वो क्या हो जाएगा? अल्ट्रा वायर्स हो जाएगा। तो यहाँ पे एक मैं छोटा सा एग्जाम्पल ऐड कर रहा हूँ, उसको ध्यान से समझना। देखो जैसे ये होता है तुम्हारा एक, ये जो होता है ये तुम्हारे मान लो डायरेक्टर्स हैं, ये कौन है? कंपनी के डायरेक्टर्स हैं। फिर ये जो है इसको मान लो ये कंपनी का है ए ओ ए, उसके बाद एक और सर्कल, और इसको मान लेते हैं ये कंपनी का है एम ओ ए, और उसके बाद एक और, और इसको मान लो कि ये है तुम्हारा कंपनीज एक्ट। अब इसको थोड़ा ध्यान से समझना, ओके। अब यहाँ पे देखो मैंने चार चीजें की हैं। एक मैंने लिखा है डायरेक्टर्स, फिर मैंने लिखा है ए ओ ए, फिर मैंने लिखा है एम ओ ए, और उसके बाद मैंने क्या लिखा है? कंपनी एक्ट। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एम ओ ए, तो तुम्हारे लिए थोड़ा आसान रहेगा इसे देखना। अब देखो जो डायरेक्टर्स होते हैं, यानी जो कंपनी के डायरेक्टर्स होते हैं, बेसिकली वो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के अकॉर्डिंग काम करते हैं। वो क्या करते हैं, कंपनी के आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन को माइंड में रखकर कंपनी का काम करते हैं। और जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन होता है वो बेसिकली कंपनी के memorandum of association को माइंड में रखकर बनाया जाता है। और जो memorandum of association होता है वो किसको माइंड में रखकर बनाया जाता है, कंपनीज एक्ट को। इट मींस जो डायरेक्टर्स है वो आर्टिकल्स के बाहर नहीं जा सकते, आर्टिकल्स जो है वो मेमोरेंडम के बाहर नहीं जा सकता, और जो मेमोरेंडम है वो कंपनी के बाहर नहीं जा सकता। बात समझ में आया, क्लियर है इतना? तो इसमें अभी सिर्फ इतना ही समझो कि ये एक दूसरे के बाहर नहीं जा सकते हैं, और अगर बाहर गए तो उसी को हम क्या बोलेंगे, ultra vires बोलेंगे। अब यहाँ पे मैं कुछ चीजें समझाता हूँ, अब थोड़ा ध्यान से देखना, यहाँ से ही तुम्हारा मेन टॉपिक जो है वो स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे मैं वापस इसी तरह का एक ड्राइंग बना रहा हूं, ध्यान से देखना। जैसे एक ये मान लो, फिर ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा। ओके, मैं इसको मान लेता हूं कि ये जो है ये है कंपनी के डायरेक्टर्स, फिर ये है कंपनी के आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, ये है memorandum of association, और ये है तुम्हारा कंपनीज एक्ट 2013। मतलब ये है कि यहाँ पे जो मैंने सर्कल में बनाया था उसी को मैंने अब यहाँ पे क्या कर दिया है, बार में डिनोट कर दिया हुआ है। अभी ध्यान से समझो कि जो भी डायरेक्टर्स होते हैं उनकी जो पावर है वो पावर कहाँ से आती है, उनको पावर मिलती है ultra vires, sorry article of association की वजह से। उनको पावर कहाँ से मिलती है, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन की वजह से। अभी ध्यान से समझो, एक होता है ultra vires और एक होता है इंट्रा वायर्स। अब देखो ultra vires का मतलब क्या होता है कि अगर कोई तुम्हें पावर दिया गया है, ठीक है, अगर कोई तुम्हें पावर दिया है और तुम उसके बियॉन्ड काम करते हो, ठीक है, अगर तुम उसके बाहर जाके काम कर रहे हो तो वो क्या हो जाएगा, अल्ट्रा हो जाएगा, ठीक है, ultra vires हो जाएगा। और अगर तुम उसके अंडर में रह के काम कर रहे हो, तो अगर अंडर में रह के काम कर रहे हो तो वो क्या हो जाएगा, इंट्रा वायर्स हो जाएगा। तो अब हमें वही समझना है कि कब ultra vires होगा और कब इंट्रा वायर्स होगा। तो यहाँ पे ध्यान से समझो कि जो डायरेक्टर्स होते हैं उनको पावर कहाँ से मिलती है, उनको पावर मिलती है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन की हेल्प से। तो यहाँ पे मैं एक एग्जांपल लिख रहा हूं। अब जैसे कि मान लो कि कंपनी के जो डायरेक्टर्स होते हैं, ठीक है, जो कंपनी के डायरेक्टर्स होते हैं, मान लो उन लोगों को तुमने पावर दी है, ठीक है, क्या दिया है तुमने, पावर दिया आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन की हेल्प से कि अगर ये चाहें तो दे कैन बोरो, क्या कर सकते हैं, बोरो कर सकते हैं। कितना बोरो कर सकते हैं, 5 लाख रुपए बोरो कर सकते हैं। ये पावर है डायरेक्टर्स के पास में, ठीक है। लेकिन आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में ये बात तो क्लियर लिखा हुआ है कि कंपनी बोरो कर सकती है दूसरों से, यानी ये पावर आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में है, लेकिन जो डायरेक्टर्स के पास पावर है वो कितना है, सिर्फ 5 लाख का पावर है। लेकिन इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने गलती से, या ऐसे समझो इन लोगों ने ऐसा किया कि इन लोगों ने सात लाख रुपए बोरो कर लिए। कितने बोरो कर लिए? सात लाख रुपए। तो मेरा क्वेश्चन है, क्या ये अलाउड है या नहीं, बस इतना मुझे बताओ। तो यहाँ पे ये समझना है कि पावर उसको कितना दिया था हम लोगों ने, उसको पावर दिया था हम लोगों ने, भाई तू पांच लाख रुपए का बोरो कर सकता है विदाउट किसी प्रॉब्लम के, ठीक है। लेकिन हमारे कंपनी जो है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन है, उसमें हम लोगों ने ये बात तो किया है कि हाँ कंपनी ये लोग चाहे तो मनी बोरो कर सकते हैं। अब ध्यान से समझना, लेकिन इन लोगों को जो पावर हमने दिया था वो सिर्फ पांच लाख रुपए का दिया था। अभी ध्यान से समझो, इन लोगों ने क्या किया, जो डायरेक्टर्स ने काम किया है वो काम किया है ultra vires जैसा, यानी ultra vires जैसा, इसको मैं बोल सकता हूं ultra vires अभी के लिए। लेकिन ध्यान से समझना, लेकिन इन लोगों ने जो काम किया है वो काम किया है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के दायरे में ही। मतलब ये है कि बोरो करने का तो राइट था ही ना इनके पास, ठीक है, बोरो करने का राइट तो है ही इनके पास। क्लियर है इतना, ये बात समझ में आ रहा है कि बोरो करने का राइट तो है ना। देखो इसका मतलब क्या है कि अगर इनके पास बोरो करने का राइट है और अगर मान लो ये अपने ऊपर भी चले जाते हैं, यानी जो डायरेक्टर्स हैं ये अपने बाहर काम कर भी देते हैं, लेकिन वो आर्टिकल के अंदर में ही आता है। ध्यान से समझना, अगर इन लोगों ने अपने पावर्स के बियॉन्ड काम किया है लेकिन वो आर्टिकल्स के अंदर में ही आता है, तो हम क्या कर सकते हैं, रिजोल्यूशन पास करके क्या कर सकते हैं, बोर्ड ऑफ मीटिंग में हम रिजोल्यूशन पास करके उसको कंफर्म करवा के हाँ बोल सकते हैं, ठीक है। यानी कि रिजोल्यूशन पास करके जो उन लोगों ने काम किया है उसको हम परमिशन दे सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो इन लोगों ने काम किया था वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा तुम्हारा इंट्रा वायरस। अभी ध्यान से समझना, सॉरी इंट्रा वायरस बन जाएगा, क्या बन जाएगा, इंट्रा वायरस बन जाएगा। अब ये ऐसा क्यों हुआ उस चीज को समझो। कंपनी जो है उसका जो मेन काम है वो कहाँ से डिसाइड होता है, memorandum of association से, ठीक है। और उसके बाद जो डिसाइड होता है वो होता है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन से, और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन की हेल्प से ही डायरेक्टर्स को क्या मिलती है, डायरेक्टर्स को मिलती है पावर। और अगर डायरेक्टर्स ने कोई ऐसा काम कर दिया जो इनके पावर में नहीं था लेकिन आर्टिकल के पावर में था, ध्यान से समझना, लेकिन जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन है उसके पावर में था, सो ऐसे केसेस में इसको हम क्या कर सकते हैं, रेक्टिफाई कर सकते हैं। हम क्या कर सकते हैं, उसको रेक्टिफाई के हाँ बुलवा सकते हैं, ठीक है। तो वो बन जाएगा इंट्रा वायरस। और उसी तरह से अगर मान लो कि आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में तुमने कोई ऐसा काम कर दिया जो आर्टिकल में मेंशन नहीं था, ध्यान से समझना कि अगर तुमने कोई ऐसा काम कर दिया कि जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में मेंशन नहीं था, किसमें मेंशन नहीं था, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में, लेकिन तुमने फिर भी काम कर दिया, लेकिन वो मेमोरेंडम में है, भले आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में नहीं है लेकिन मेमोरेंडम में है, लेकिन मैं बात कर रहा हूं अभी आर्टिकल की, तो आर्टिकल के बाहर का तुमने काम कर दिया, तो अभी के लिए तो वो क्या बन गया, वो बन गया अल्ट्रा, ठीक है। अभी के लिए क्या बन गया, अभी के लिए बन गया है वो ultra vires.
ठीक है, अभी के लिए क्या बन गया, ultra vires. फिर मुझे क्या करना पड़ेगा कि उसके लिए मुझे एक रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, और जैसे ही मैं रिजोल्यूशन पास करता हूं वो क्या बन जाएगा, इंट्रा वायरस बन जाएगा। इंट्रा वायरस क्यों बन जाएगा, क्योंकि उन लोगों ने मेमोरेंडम के अंदर ही काम किया, भले अपने लेवल के ऊपर चले गए हैं। क्लियर है, बात समझ में आई इतना? देखो अब यहाँ पे जो इसका क्वेश्चन आया वो सही है, लेकिन अभी बात को ध्यान से समझो कि यहाँ पे मैंने चार चीजों की बात की है। मैंने डायरेक्टर्स की बात की है, मैंने बात की है एओए की बात की है, मैंने एमओए की बात की है और मैंने बात की कंपनीज एक्ट की। तो यहाँ पे जो इसका मेन कंसेप्ट है वो यही कहता है कि अगर ये डायरेक्टर्स और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन कोई भी ऐसा काम करते हैं जो मेमोरेंडम के अंडर में आता है लेकिन भले इनके पावर में ना हो, जैसे कि सिंपल से मैं बात बोलता हूं, अगर मान लो जैसे कि तुम्हें पापा ने, ठीक है, जैसे मम्मी घर में पापा होते हैं, फिर मम्मी होती है, फिर आते हो तुम, यू, ठीक है, मान लो पापा ने मम्मी को सौ रुपए दिए थे सामान लाने के लिए और फिर मम्मी ने तुमको सौ रुपए दे दिया, जा मार्केट से सामान लेकर आ, लेकिन तुमने उसमें से दो रुपए का चॉकलेट खा लिया, ठीक है, मम्मी गुस्सा करने लगी लेकिन पापा बोले ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन अगर मान लो कि इस सौ रुपए के बाहर का जाके तुम एक सौ दस रुपए का सामान उधारी में खरीद लेते तो वो तो पापा की खुद की औकात के बाहर था, क्योंकि उन्होंने जो परमिशन दिया था वो कितना परमिशन दिया था, सौ का ही दिया था। It means कि अगर कोई तुम ऐसा काम करते हो जो यहां से परमिशन दिया हुआ है, यहां से का मतलब क्या है कि मेमोरेंडम में परमिशन दिया हुआ है, तो उसको हम बोल देंगे इंट्रा वायर्स, मतलब रेजोल्यूशन पास करके हम उसको कंफर्मेशन दिलवा सकते हैं। लेकिन अगर तुमने कोई ऐसा काम किया है जो मेमोरेंडम के औकात के बाहर का है, ठीक है, जो मेमोरेंडम में ही मेंशन नहीं है, तो उसको बोल देंगे ultra vires. तो यही मेन है, यही हमें समझना है कि कब हमारा जो काम है वो ultra vires बनेगा और कब है इंट्रा वायरस बनेगा, ठीक है। दूसरा चीज, अगर कोई तुमने ऐसा काम किया जो कंपनी एक्ट में भी मेंशन नहीं है, ठीक है, कोई ऐसा काम किया जो कंपनी एक्ट में भी मेंशन नहीं है, तो जब सीधी सी बात है जो कंपनी एक्ट में ही मेंशन नहीं है वो तो कभी भी लीगल नहीं हो सकता, कभी भी सही नहीं हो सकता, तो वो अपने आप क्या बन जाएगा, ultra vires बन जाएगा। मतलब ये है कि अगर इन चारों का जो सिनारियो है, मतलब लास्ट में अगर मैं ये कहूं कि इनका जो कंक्लूजन निकला वो क्या निकला, कंक्लूजन ये निकला कि जो डायरेक्टर है, ठीक है, director, article of association, memorandum of association और कंपनीज एक्ट, ये चारों का जो कंक्लूजन निकला वो कंक्लूजन ये है कि अगर डायरेक्टर अपने पावर के बियॉन्ड काम करता है, ध्यान से समझना, अगर डायरेक्टर अपने पावर के बियॉन्ड काम करता है लेकिन आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के अंडर में है, ठीक है, लेकिन under article of association, then हम उसको क्या कर सकते हैं, रेक्टिफाई कर सकते हैं, ठीक है, ये याद रखना, तब हम उसको रेक्टिफाई करके यस बोल सकते हैं, यानी परमिशन दिलवा सकते हैं। और सेम उसी तरह से अगर आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन ने काम किया है जो इसके पावर के बियॉन्ड है, लेकिन, लेकिन वो आता है अंडर एमओए, लेकिन एमओए के अंडर में आता है, देन हम उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं और रेक्टिफाई करने के साथ साथ हम उसको परमिशन दिलवा सकते हैं। लेकिन अगर मेमोरेंडम ने कोई बियॉन्ड काम किया है, अगर मेमोरेंडम ने कोई ऐसा काम किया है जो मेमोरेंडम के पावर के बियॉन्ड था, तो ऐसे चीज को हम रेक्टिफाई नहीं कर सकते, ठीक है, हम ऐसे चीज को रेक्टिफाई नहीं कर सकते हैं, तो परमिशन दिलवाने की नौबत ही नहीं आएगी। सेम उसी तरह से अगर कोई ऐसा काम किया है जो कंपनी एक्ट के बियॉन्ड है, तो अगर कंपनी एक्ट के बियॉन्ड है तो उसको भी तुम रेक्टिफाई नहीं कर सकते हो। तो बात समझ में आया अभी सभी को? इसका एक एग्जाम्पल है जो काफी फेमस है लॉ में, वो एग्जाम्पल ये है, एक कंपनी थी आसबेरी रेलवे कंपनी। अभी ध्यान से समझना, समझना कि इन लोगों का जो memorandum of association, association था, इस memorandum of association में इन लोगों ने ये बोला था, ये बनाएंगे मेक, सेल या लैंड। ध्यान से सुनना, बनाएंगे, सेल करेंगे या भाड़े से देंगे। क्या भाड़े से देंगे? On hire railway carriage, railway carriage और वैगन्स जिसको बोल सकते हैं, यानी वो जो रेल का डिब्बा होता है ना, उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। इन लोगों ने अपने memorandum of association में ये ऑब्जेक्ट लिखा था कि भाई इनका जो मेन काम है वो काम है वैगन्स बनाने का, यानी रेल के डिब्बे बनाने का काम है, ये इन लोगों ने लिखा था। साथ ही साथ इन लोगों ने ये लिखा था कि इनका काम है भाई मैकेनिकल इंजीनियर्स को अरेंज करना। इनका काम क्या है? मैकेनिकल इंजीनियर्स को अरेंज करना। रीजन है कि तुम्हें पता है ये जो काम है ये टेक्निकल काम होता है, ठीक है, तो टेक्निकल काम के लिए इंजीनियर्स की जरूरत पड़ने वाली है। साथ में तीसरा इन्होंने जो ऑब्जेक्ट लिखा था वो लिखा था जनरल, जनरल कॉन्ट्रैक्ट, ये इन लोगों ने लिख दिया था। जैसे हम लोग लिखते हैं ना एटसेट्रा, वैसे ही memorandum of association में अक्सर लोग ऐसा लिख देते हैं कि भाई जनरल कॉन्ट्रैक्ट। और इन लोगों ने क्या किया, ध्यान से सुनना, और इन लोगों ने, इन लोगों ने एक कंपनी को फाइनेंस कर दिया। ध्यान से सुनना कि ये जो कंपनी थी, इन लोगों ने क्या किया, एक कम, दूसरी कंपनी को फाइनेंस कर दिया और फाइनेंस किया था रेल लाइन बनाने के लिए, ठीक है, क्या बनाने के लिए, रेलवे लाइन बनाने के लिए। और बाद में इसके, इस कंपनी पर, ठीक है, ये जो कंपनी है इस कंपनी पर कंपनी के शेयर होल्डर्स ने केस फाइल कर दिया। तो इन लोगों ने क्या बोला, जब ये लोग कोर्ट में गए तो ये लोग ऐसा बोलते हैं कि सर हमारा काम तो रेलवे से ही जुड़ा हुआ था ना, देखो हमने क्लियरली बोला था कि भाई हम रेलवे कैरेज और वैगन का काम करेंगे, तो हमने तो रेलवे लाइन के लिए ही फाइनेंस किया है ना, तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, क्यों ये लोग ऐसा बोल रहे हैं। तो जो जजमेंट आया था, कोर्ट का जो जजमेंट आया था, उन लोगों ने क्या बोला कि बात सही है, ठीक है, कि तुम्हारे जो यहाँ पे एक पॉइंट तुमने लिखा है जनरल कॉन्ट्रैक्ट, तो तुम ऐसा बोल सकते हो कि भाई ये उसी के अंदर में आता है, इसलिए मैंने हमने जनरल कॉन्ट्रैक्ट लिखा है। लेकिन फैक्ट क्या है, फैक्ट ये है कि तुम्हारा काम फाइनेंस करने का नहीं है, ठीक है, तुम्हारा काम क्या है, फाइनेंस करने का नहीं है, क्योंकि ये बिल्कुल ही अलग काम हो जाता है। फाइनेंस करने का काम जो तुम्हारा रेगुलर काम है इससे बिल्कुल ही अलग हो जाता है और कहीं भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली तुम्हारे वैगन से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। रेलवे लाइन के लिए फाइनेंस करना और वैगन्स बनाना दोनों ही एकदम ही अपोजिट काम है। इट मींस कि जो तुमने ये काम किया है ये तुम्हारे मेमोरेंडम के बाहर का है, ठीक है, it is beyond your memorandum. It means कि ये तुम्हें अब क्या करना पड़ेगा, तुम इसके लिए लायबल होगे और जो भी फाइन है वो तुम्हें पे करना पड़ेगा। बात समझ में आया, क्लियर है इतना? इस वाले पॉइंट को एक बार ध्यान से सुनना कि इन लोगों ने क्या किया, एक कंपनी है जो रेलवे लाइन का काम करती है, उस कंपनी में इन लोगों ने क्या कर दिया था, फाइनेंस कर दिया था, यानी पैसे इन्वेस्ट कर दिए थे। फिर बाद में जब शेयर होल्डर्स को पता चला तो शेयर होल्डर्स ने केस फाइल कर दिया कि भाई इन लोगों ने जो काम किया है वो मेमोरेंडम के बाहर का है। और इन लोगों ने अपने दलील में, यानी इन लोगों ने अपने पक्ष में क्या रखा, इन लोगों ने ऐसा बोला कि सर हमारा, हमने देखो एक बात लिखा था वहां पे जनरल कॉन्ट्रैक्ट, हमने लिखा था यहाँ पे कि जनरल कॉन्ट्रैक्ट हम कर सकते हैं, और ऐसा बोल के अपने आप को बचाने की कोशिश किया। तो ऐसे में जब जब कोर्ट ने ये बात सुनी तो उन्होंने क्या बोला कि भाई तुम है ना जनरल कॉन्ट्रैक्ट के नाम पर सब ऐसा नहीं कि जो मन में आए वो करने लगो, ठीक है, बात सही है, तुमने जनरल कॉन्ट्रैक्ट लिखा है, इट डजेंट मीन कि तुम जो चाहोगे वो करोगे, क्योंकि जो फाइनेंस का काम है ना वो बिल्कुल ही अलग है तुम्हारे रेगुलर काम से, इसका कोई डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वो कहते हैं ना रिलेशन ही नहीं है, ठीक है। फाइनेंस जो है बिल्कुल ही एक अलग एक्टिविटी मानी जाती है, ये इन्वेस्टमेंट कंपनीज का काम होता है, फाइनेंस कंपनी का काम होता है। तुम्हारा काम है रेलवे वैगन्स बनाना, तुम वो करो, या तुमने उसके लिए कोई रिलेटेड काम किया होता, इंजीनियर्स बुलाए होते, या वैगन्स परचेस किया होता, या रेंट पे लिया होता तो समझ में भी आता, ठीक है। तो इसी वजह से ऐसा जजमेंट आया कि जो तुम्हारा काम है वो बियॉन्ड एमओए है और इसी वजह से वो क्या बन जाएगा, वॉइड बन जाएगा, यानी कैंसिल माना जाएगा, वॉइड एब इनिशियो। क्लियर है? अब ये जो कॉन्ट्रैक्ट्स होता है इसका इफेक्ट क्या होता है, जो ultra vires वाले कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं इनका इफेक्ट्स क्या होता है, इनका जो इफेक्ट्स है वो उसको हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, याद रखना, वी, आई और पी। याद रखना कि इनका जो इफेक्ट्स होता है, यानी इफेक्ट्स ऑफ ultra vires, इसके जो इफेक्ट्स होते हैं हम इसको बोल सकते हैं वीआईपी, ठीक है। इसका इफेक्ट जो है वो वेरी इंपॉर्टेंट है, वीआईपी। अब वीआईपी का मतलब क्या है, वीआईपी का मतलब जो फर्स्ट वी है उसका मतलब है वॉइड, मतलब जो ultra vires टाइप्स के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो स्टार्टिंग से ही क्या होते हैं, वॉइड होते हैं। वॉइड का मतलब यहाँ पे क्या, कैंसल होते हैं। बात को ध्यान से समझना कि जो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो स्टार्टिंग से ही क्या होंगे, कैंसल होंगे। क्लियर है इतना?
देखो जैसा कि हम लोगों ने इसमें डिस्कस किया था कि वॉइड होगा, लेकिन दो चीजों हमने डिस्कस किया था कि अल्ट्रा वायरस से भी बाद में हम उसको इंट्रा वायरस बना सकते हैं। तो एक का हमने डिस्कस किया था डायरेक्टर्स का, हमने क्या देखा था उसमें, अगर डायरेक्टर्स अपने पावर के बियॉन्ड काम कर सकते हैं, लेकिन अगर वो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के अंडर में आता है तो उसको रेक्टिफाई करके परमिशन दिलवा सकते हैं। इन अ सेम वे अगर कोई ऐसा काम किया है जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में मेंशन नहीं था, ठीक है, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में मेंशन नहीं था, लेकिन कोई ऐसा काम कर दिया है कि जो तुम्हारे memorandum of association में है लेकिन आर्टिकल में नहीं था, तो उसको भी तुम रेक्टिफाई करवा सकते हैं, रिजोल्यूशन पास करके उसको तुम क्या कर सकते हो, परमिशन दिलवा सकते हो। और इसको बोलते हैं रेट्रोस्पेक्टिव, क्या बोलते हैं इसको, रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट, ये याद रखना, इसको बोलते हैं रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट। मतलब कोई ऐसा काम जो पास्ट में किया था, रेट्रो का मतलब क्या होता है कि ऐसा कोई काम जो तुमने उसको पास्ट में किया था उसको तुम क्या कर रहे हो, परमिशन दिलवा रहे हो। तो ये याद रखना कि अगर डायरेक्टर और alter sorry article of association में कोई प्रॉब्लम था तो हम उसको रेक्टिफाई कर सकते हो। क्लियर है इतना? अभी आई की बात करते हैं, तो आई का मतलब यहाँ पे होता है इंजेक्शन। आई का मतलब क्या होता है, इंजेक्शन, या सिंपल मतलब मैं बोलूं तो इसका मतलब होता है रोकना, ठीक है। मैं सिंपल इसको कर दे रहा हूं कि मतलब ये है कि अगर तुमने, यानी जो कंपनी के डायरेक्टर्स हैं उन लोगों ने कोई भी ऐसा काम किया है जो कंपनी के पावर के बियॉन्ड है, तो कंपनी का कोई भी मेंबर, ठीक है, एनी मेंबर, कंपनी का कोई भी मेंबर उस काम के लिए जो उन लोगों ने वर्क किया है उस वर्क के अगेंस्ट, ठीक है, उस वर्क के अगेंस्ट वो लोग क्या ला सकते हैं, इंजेक्शन ला सकते हैं। मतलब ये है उस काम को रोकने के लिए वो लोग आगे आ सकते हैं। क्लियर है? जो थर्ड पॉइंट है वो है पर्सनल लाइबिलिटी, ठीक है, पर्सनल लाइबिलिटी। अब इसमें देखो क्या है कि अगर किसी मेंबर ने, यानी कोई जो कंपनी के डायरेक्टर्स हैं उन लोगों ने कोई भी ऐसा काम किया, ठीक है, डायरेक्टर्स जो हैं ऐसा कोई भी काम किया जो उनके पावर के, ठीक है, उनके पावर के बियॉन्ड है, तो ऐसे केसेस में ध्यान से समझना, अगर उनके पावर के बियॉन्ड है तो ऐसे केसेस में अगर कंपनी को कोई भी प्रॉब्लम होती है, ठीक है, कोई भी लॉस होता है, तो ये लॉस उस पर्सन को, यानी जिस पर्सन ने काम किया था, ठीक है, ये जिस पर्सन ने काम किया था उस पर्सन को पर्सनली पे करना पड़ेगा, मतलब वो पर्सनली लायबल होगा उस चीजों के लिए, वो अपने पर्सनल प्रॉपर्टी से उन सारी लॉस को वो क्या करेगा, कवर करेगा, ठीक है। क्लियर है इतना?